तो आइए दोस्तों, मैं आपके लिए फिर एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आया हूँ। मैं चैनल Director Mukesh Singh आपके लिए बनारस रेल इंजन कारखाना के ग्राउंड से रावण दहन का दृश्य लेकर के आया हूँ। यह रावण दहन यहाँ बरेका में बहुत पहले से होता चला आया है। इसमें क्या होता है कि दिन में मतलब करीब तीन बजे से संपूर्ण रामलीला का एक बहुत शॉर्ट में मंचन किया जाता है, जो कि तीन घंटे के लगभग चलता है। और उसके बाद फिर रावण दहन का कार्यक्रम होता है। इसमें आतिशबाजी वगैरह होती है और बहुत ही ज़्यादा जो है यहाँ पर भीड़ होती है। इसका कारण यह है कि बरेका के आसपास और कहीं रावण दहन का प्रोग्राम नहीं होता है। तो बरेका के आसपास के जितने भी कॉलोनी हैं, गांव हैं और बल्कि बनारस के बाहर के लोग भी जो है इसमें शामिल होने आते हैं। इसमें भीड़ इतनी ज़्यादा हो जाती है कि बहुत लोग जो है अब भीड़ की वजह से ही यहाँ नहीं आना चाहते हैं, क्योंकि बहुत लोग भीड़ को अवॉइड करना चाहते हैं। और वैसे भी दो साल से कोरोना काल रहा तो ये रावण दहन का कार्यक्रम नहीं हो पाया था। तो इस वजह से इस वर्ष सन 2022 में यहाँ बहुत ज़्यादा लोग आए और बहुत ज़्यादा एंजॉय किया लोगों ने। और इससे ये है कि जो प्रोग्राम वगैरह इस तरह के होते हैं तो बहुत लोगों को इससे रोज़गार भी मिलता है और इसके फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं, दोनों चीज़ें हैं। जैसे कि इसमें अगर आप मास्क वगैरह लगा के नहीं जा रहे हैं तो इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे और आप देखेंगे कि इस मेले के कार्यक्रम के बाद जो है आ, लोगों में वायरल इन्फेक्शन की आ, जो केसेज हैं वो बढ़ेंगे, ये तो निश्चित है, क्योंकि लोग प्रिकॉशन लेना फिर से बंद कर दिए हैं। तो और ये है कि दो साल से कोरोना काल में डिस्टर्ब रहा ये।